मैं राहुल कुमार, स्वागत है आपका VARANYAM Education के इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस Video में आपको बताएंगे Bihar Beltron data entry operator का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन जो है 21 तारीख बारहवां महीना 2019 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। इस Video में हम 31 नंबर क्वेश्चन से लेकर 60 नंबर क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे, और इससे पहले जितने भी हम क्वेश्चन हम डिस्कस किए हैं और उसमें मेरा ये कोशिश रहा था कि जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है उसे हम प्रैक्टिकल करके दिखाएं, चाहे वो एम एस वर्ड का हो, एक्सेल का हो या फिर पावर पॉइंट को। तो सेम उसी प्रकार इसमें भी, इसमें भी जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन रहेगा वो चाहे एम एस वर्ड या एक्सेल या पावर पॉइंट का रहेगा तो उसे हम प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। उस चीज़ को, सारी चीज़ को हम प्रैक्टिकल करके ही बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन इकतीस नंबर से। सबसे पहला क्वेश्चन है इकतीस नंबर, और क्वेश्चन नंबर इकतीस यह है कि एटीएम, एटीएम का पूरा नाम होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन होता है। तो एटीएम में, में किस प्रकार के प्रिंटर का उपयोग किया जाता है? तो थर्मल टाइप का, थर्मल प्रिंटर का उपयोग किया जाता है एटीएम के अंदर। अब बहुत लोग ये सोच रहे होंगे कि एटीएम में प्रिंटर का क्या यूज होता है। तो जब आप बैलेंस चेक करते हैं या फिर पैसा निकालते हैं तो जो आपके पास रिसिप्ट प्रिंट होकर आता है तो वही प्रिंटर को हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मल प्रिंटर कहा जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर दो है, यानी कि बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि मेल मर्ज हेल्पर का उपयोग करके कितने डेटा फील्ड बनाए जा सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन है कि मेल मर्ज में, और यहाँ पर से ये भी लिखा हुआ है कि डेटा फील्ड। तो सबसे पहले नंबर तो हम लोग मेल मर्ज की अगर हम लोग बात करें तो मेल मर्ज जो होता है एम एस वर्ड का ये क्वेश्चन आता है। मेलिंग के अंदर मेल मर्ज होता है जिसके जरिए हम बहुत लोगों के पास कुछ एक लेटर या मैसेज के थ्रू हम उसे भेज सकते हैं। तो उसमें फील्ड क्या होता है, जैसे आप लिखते हैं ना, नेम लिखते हैं, सीरियल नंबर लिखते हैं, मोबाइल नंबर, इस तरह से जो आप टाइटल देते हैं वही क्या होता है उसका फील्ड होता है कि ये ये सारा चीज़ हम इन्फॉर्मेशन को लेना होता है। तो उसमें मैक्सिमम आप कितने कॉलम क्रिएट कर सकते हैं फील्ड का साइज के तौर पे, तो आप 63 कर सकते हैं। ये चीज़ को आपको हम प्रैक्टिकली दिखाते हैं एम एस वर्ड के अंदर। जैसे कि मर्ज के अंदर उतना 63 कॉलम क्रिएट किया जाता है मेल मर्ज के अंदर, सेम उसी तरह से एम एस वर्ड में अगर आप टेबल बनाने जाइएगा, टेबल बनाने के लिए आपको जाना होगा इंसर्ट पे, और इंसर्ट पे टेबल नाम का ऑप्शन रहेगा और इस पर आप क्लिक करके देखेंगे तो नीचे में इंसर्ट टेबल का फंक्शन आएगा, और जैसे ही इंसर्ट टेबल वाले बटन पे क्लिक करिएगा तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, और उस डायलॉग बॉक्स में नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रो का चर्चा किया हुआ रहेगा। तो number of column by default पाँच रहता है, लेकिन अगर हम यहाँ पर सत्तर टाइप करके इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ये साफ लिखेगा कि इसमें कॉलम को क्रिएट करने की संख्या एक से लेकर 63 यानी कि तिरसठ तक होता है। ना तो आप उससे ज़्यादा क्रिएट कर सकते हैं, हाँ एक और तिरसठ के बीच में आप कुछ भी वैल्यू आप टाइप कीजिए उसके अनुसार से आप क्रिएट कर सकते हैं। तो फिर क्वेश्चन नंबर है तैंतीस कि which of the following keys combination is use to alignment to justify in M S Word, यानी कि कौन से की कॉम्बिनेशन के जरिए से एम एस वर्ड में जस्टिफाई टेक्स्ट को कर सकते हैं। देखिएगा कि एम एस वर्ड में चार अलग अलग प्रकार के अलाइनमेंट होते हैं। सबसे पहला नंबर अलाइनमेंट जो होता है उसे लेफ्ट अलाइनमेंट कहते हैं, दूसरा राइट अलाइनमेंट, तीसरा सेंटर अलाइनमेंट और चौथा जो होता है उसे जस्टिफाई अलाइनमेंट कहते हैं। चारों जो होता है एक टेक्स्ट को फॉर्मेटिंग करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, टेक्स्ट के स्ट्रक्चर को अच्छे तरीके से प्रॉपर ढंग से उसे दिखाने के लिए डिस्प्ले पे उसका इस्तेमाल किया जाता है और उसे आप प्रिंट भी कर सकते हैं। तो जस्टिफाई करने का शॉर्टकट की कंट्रोल जे होता है। और जैसा कि आप तीन और भी होते हैं, जैसे कि एक बताया कि राइट एलिमेंट होता है तो उसके लिए कंट्रोल आर इस्तेमाल किया जाता है, सेंटर के लिए कंट्रोल ई इस्तेमाल किया जाता है और लेफ्ट एलिमेंट के लिए कंट्रोल प्लस एल का इस्तेमाल किया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर 33 के बाद है क्वेश्चन नंबर 34 है कि एम एस वर्ड 2016 में किसी विशेष पेज पर जाने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। किसी विशेष पेज यानी कि किसी स्पेशल पेज पे जाने के लिए कौन सा शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे एम एस वर्ड 2016 में, तो आपको सी आपको F5 बटन प्रेस करना है। इसका दूसरा शॉर्टकट की बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको हम ये बताते हैं कि होता क्या है। तो इसके लिए हम एम एस वर्ड में आ गए और F5 बटन प्रेस करेंगे तो जैसे ही F5 बटन प्रेस किए तो देखिएगा एक फाइंड एंड रिप्लेस का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है और इस डायलॉग बॉक्स में गो टू वाला ऑप्शन सेलेक्ट रहेगा और यहाँ पर से देखिएगा कि पेज लिखा हुआ रहेगा। जैसा कि आप, आप मेरा माउस का आप उस कर्सर देख सकते हैं जहां पर दिखा रहा है, तो यहाँ पर पेज लिखा हुआ है। तो यहाँ पर से ये बताना चाह रहा है कि F5 बटन जब आप प्रेस कीजिएगा और आपके पास सैकड़ों पेज एक डॉक्यूमेंट के अंदर क्रिएट किया हुआ है, तो उनमें से आप जिस भी पेज नंबर पे जाना चाहते हो वो पेज नंबर आप टाइप कीजिए और इंटर बटन प्रेस कीजिए, आप डायरेक्ट जा सकते हैं। तो देखिए एक तो शॉर्टकट की था कि हम F5 बटन प्रेस करके कर सकते हैं, दूसरा है कि कंट्रोल के साथ जी भी प्रेस करेंगे। जी हाँ, कंट्रोल प्लस जी प्रेस करने से सेम वही चीज़ ओपन होता है और उसके जरिए भी सेम वही काम कर सकते हैं, किसी स्पेशल पेज पे हम लोग जा सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 35 है कि एम एस एक्सेल में ए वन में थ्री लिखा हुआ है और ए टू में फोर लिखा हुआ है। तो आपको तो पहले ये बता देते हैं कि ए वन जो है वो सेल का नाम है और ए टू भी जो क्या है वो सेल का नाम है, जो और रो रो और कॉलम मिलकर बनता है। तो उसमें एक फार्मूला लगाने की चर्चा की गई है। फार्मूला यह है कि आपको इक्वल टू देना है और ए वन में जो है उसको सेलेक्ट करना है, फिर इक्वल टू देना है, फिर उसके बाद फिर ए टू को सेलेक्ट करना है, तो इसका आउटपुट क्या आएगा। तो वैसे तो आप यहाँ पर से आंसर देख ही रहे कि असत्य आएगा, फॉल्स आएगा, लेकिन इसे प्रैक्टिकल देखना चाहिए क्योंकि प्रैक्टिकल देखने पर ज़्यादा आप लोग को यकीन होता है और अच्छे तरीके से समझ पाते हैं। अगर आपको ये बात से सहमत है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में जो जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए उनके पास चैनल को शेयर कीजिए और उनको भी बोलिए कि चैनल को सब्सक्राइब करें। और वीडियो अगर अच्छा लगे लगता हो तो ये भी जिस जितने भी सारे कंटेंट्स आपको पढ़ाते हैं वो आपको अच्छा लगता हो तो कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगता है। तो चलिए हम इस चीज़ को आप फार्मूला के तौर पे आपको बताते हैं। सबसे पहला नंबर था कि थ्री लिखा हुआ था, उसके बाद फिर यहाँ पर फोर लिखा गया था, यही डाटा था ना, यहाँ पर से थ्री और फोर लिखा लिखना था। अब नीचे में फार्मूला यह लगाना है कि इक्वल टू देना है, उसके बाद फिर थ्री पे क्लिक किए, थ्री पे क्लिक करने के बाद फिर से हमें इक्वल टू दे देना है, उसके बाद फिर अगला सेल जो है उस पर क्लिक कर लिए। जैसे ए वन और ए टू को सेलेक्ट करके इंटर बटन जैसे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे असत्य यानी कि फॉल्स नाम की चीजें यहाँ पर से शो कर देगा। तो ये वाकई में इसका आंसर क्या होगा, एक नंबर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर भाषा का एक बिजनेस ओरिएंटेड भाषा है। तो यहाँ पर से देखिए क्या बोल, बोला जा रहा है कि बिजनेस ओरिएंटेड भाषा है, यानी कि इस आप यहाँ पर से बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज की चर्चा की जा रही है और कंप्यूटर से रिलेटेड, तो इसमें जो कोबोल जो है वो क्या है, बिजनेस से रिलेटेड है। और पहले नंबर आपको बता देते हैं कि कोबोल क्या है, तो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और इसका पूरा नाम होता है कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। तो ये इसका आंसर होगा 4 नंबर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर है 37 है कि what is the output of the following formula in M S Excel, यानी कि एम एस एक्सेल में अगर हम ये फार्मूला का इस्तेमाल करें इक्वल टू डेज, और पहले से वहां पर से 12 जनवरी लिखा हुआ है और उसमें से 1 जनवरी माइनस कर देंगे तो कितना जनवरी बचेगा, तो इसका आंसर आएगा, राइट आंसर आएगा 11 आएगा। फिर इसके बाद फिर 37 के बाद है 38 नंबर क्वेश्चन है। 38 नंबर क्वेश्चन है कि कंडीशन फॉर्मेटिंग एक सेल रेंज का स्वरूप को किस आधार पर बदलता है, तो क्राइटेरिया और वैल्यू के आधार पर बदलता है। तो इसे भी चलिए आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं एम एस एक्सेल के अंदर। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए, यानी क्राइटेरिया और वैल्यू को समझने के लिए कंडीशनल फॉर्मेटिंग के जरिए हम एक यहाँ पे टेबल में कुछ वैल्यू को लिखे हैं और ये वैल्यू आप अपने स्क्रीन पे अच्छे तरीके से देख सकते हैं। ना तो 100 से कम है, यानी कि 0 से लेकर 100 तक की वैल्यू लिखा गया है। और इसमें हमेरा ये रेंज यह रहेगा कि इतने सेल को सेलेक्ट करना है और क्राइटेरिया यह रहेगा कि जो 50 से ज़्यादा वाला वैल्यू है वो रेड कलर से हाईलाइट होगा और जो 50 से कम वाला वैल्यू है वो ग्रीन कलर से हाईलाइट होगा। ये दो अलग-अलग हम कंडीशन रखना चाहते हैं। तो सबसे पहले नंबर तो किसमें अपना अप्लाई करना है, तो पूरा उस रेंज को सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर से देख सकते हैं कि क्वेश्चन में बोला गया था क्राइटेरिया और वैल्यू जो है, तो वैल्यू क्या है, तो मेरा वैल्यू है 50 और क्राइटेरिया को हम अपने, अपने आ, मतलब सेलेक्ट कर लिए। और उसके बाद फिर यहाँ पर से होम के अंदर यहाँ पर से देखिएगा कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग नाम का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा और इसमें हम सेट करना चाहते हैं कलर स्केल और यहाँ पर से मोर रूल में जाएंगे। मोर रूल में जाने के बाद यहाँ पर से टू कलर स्केल हम यहाँ पर से सेलेक्ट किए और सबसे पहला नंबर यहाँ पे मिनिमम लिखा हुआ और उसके बाद मैक्सिमम लिखा हुआ, जबकि हम ये दोनों को हटाकर हम हाईएस्ट नंबर और लोएस्ट नंबर को क्या कर देंगे, नंबर जगह कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर से 50 है, इसके भी जगह पे 50 कर दिए। अब यहाँ पर से मिनिमम में यहाँ पर से हाईलाइट होना चाहिए ग्रीन से और उसके सॉरी यहाँ पर से ग्रीन इस टाइप का कर दिए। उसके बाद फिर मैक्सिमम यानी कि 50 से ज़्यादा जो रहेगा वो रेड से रहेगा। और जब ओके बटन प्रेस करेंगे तो इस प्रकार से डिस्प्ले आपके सामने ओपन होगा। जो 50 से ज़्यादा है वो रेड कलर से हाईलाइट हो गया और 50 और 50 से जो कम है वो ग्रीन कलर से आपको शो कर रहा है। तो जब भी इस तरह से एक क्राइटेरिया और वैल्यू पे आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई किया जाता है तो 38 का आंसर होगा एक नंबर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर है 39 है कि in M S Excel the dash dash function is used to sum the value in range that meets criteria to specify. तो इसके लिए सम इफ का इस्तेमाल करेंगे। देखिए सिर्फ सम का अगर इस्तेमाल करते हैं तो उससे हम लोग क्या कर सकते थे, किसी पार्टिकुलर अलग अलग वैल्यू को हम लोग जोड़ सकते थे, यानी कि जोड़ने के लिए सम फार्मूला का इस्तेमाल किया जाता है। बट यहाँ पर एक क्राइटेरिया दिया जा रहा है और एक रेंज दिया जा रहा है। आपको एक रेंज के जरिए आप उसे क्राइटेरिया बताया गया है उसको सिर्फ जोड़ना है। तो यहाँ पर से एक कंडीशन की बात पर आ गई, जैसे आपके पास यानी कि सौ अलग अलग सेल है, उनमें से कुछ कुछ ही सेल को सेलेक्ट करना है या फिर कुछ ही ऐसे वैल्यू को जोड़ना है, तो वो क्या हो गया, कंडीशनल फॉर कंडीशन चीजें हो गई। तो कंडीशन के लिए हमेशा इफ का इस्तेमाल होता है, तो सम से तो जोड़ेंगे ही, और इफ क्या हो गया, कंडीशन का हो गया, तो ये इसका आंसर थर्टी नाइन का आंसर एक नंबर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर है चालीस है कि वर्कशीट में जब आप एक सेल से फार्मूला कॉपी करते हैं और दूसरी सेल में पेस्ट करते हैं तब वो क्या होता है, रिलेटिव सेल के रेफरेंस से एडजस्ट होते हैं। वो क्या होते हैं, रिलेटिव सेल रेफरेंस से एडजस्ट होते होते हैं। तो इसलिए इसका आंसर होगा दो नंबर को बिल्कुल सही आंसर है। फिर क्वेश्चन नंबर इकतालीस यह है कि एम एस एक्सेल में एक सेल, यानी कि एक सेल मतलब रो और कॉलम जहां मिल रहा है, एक सेल की बात किया जा रहा है, तो एक सेल इक्वल टू से शुरू होता है या क्या दर्शाता है, यानी कि क्या प्रदर्शित करता है, तो ये प्रदर्शित करता है या फिर दर्शाता है या फिर कहिए कि शो करना चाहता है कि ये फार्मूला लगा रहा है, ये क्या लगा रहा है, सूत्र लगा रहा है। क्योंकि एम एस एक्सेल में कोई भी फार्मूला हो, कि चाहे छोटा हो या बड़ा हो, किसी भी टाइप का फार्मूला हो, आपको फार्मूला लगाने के लिए सबसे पहला जरूरी जो चीजें होती हैं वो होता है इक्वल टू। बिना इक्वल टू लगाए हुए आप किसी भी तरह का कोई भी फार्मूला एम एस एक्सेल के अंदर नहीं लगा सकते। तो जब भी फार्मूला स्टार्ट करना होगा तो सबसे पहले इक्वल टू प्रेस करेंगे, उसके बाद भी कोई कंडीशन या फिर कोई भी तरह का फार्मूला को अप्लाई किया जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर बयालीस है, बयालीस नंबर क्वेश्चन यह है कि निम्नलिखित में से किस कुंजी यानी कि किस संयोजन का उपयोग किसी वर्कशीट को शीघ्र पर जाने के लिए किया जा सकता है। तो अगर आप जैसे किसी भी सेल के अंदर हैं और आपको या फिर लास्ट में है या फिर मिडिल में कहीं पर भी है और शीघ्र यानी कि सबसे टॉप में स्टार्टिंग में आपको आना है, तो उसके लिए कौन से की कॉम्बिनेशन यानी कौन से शॉर्टकट की कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करना होगा। तो आपको कॉम्बिनेशन में आपको बता देते हैं कि कंट्रोल प्लस होम बटन का इस्तेमाल किया जाएगा। तो और ये क्वेश्चन सिर्फ एम एस एक्सेल में ही नहीं रुकता है, बल्कि M S Word, power point सब जगह इसका इस्तेमाल किया जाता है। एम एस वर्ड में जैसे सपोज कीजिए कि थाउजेंड पेज है और आप किसी भी पेज नंबर पे हैं और अचानक आपको एक नंबर पेज में आना है, तो कंट्रोल के साथ आप होम बटन प्रेस कीजिए और एक नंबर पेज में आ जाएगा। इसी प्रकार से सब में इस्तेमाल किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन यह है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में sorry Microsoft Word table column की न्यूनतम संख्या क्या होती है। तो अगर यहां पर से आप क्या कर रहा है कि वर्ड में टेबल में कॉलम की न्यूनतम संख्या कितनी होती है, तो एक होता है, ये तो राइट आंसर है। बट इसे प्रैक्टिकल भी तो देखना होगा ना, क्योंकि प्रैक्टिकल देखने के लिए हमें जाना होगा इंसर्ट में, और इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद टेबल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर से इंसर्ट टेबल पे जैसे ही फंक्शन पे जाएंगे और यहाँ पर से आपको बताए थे कि जैसे 63 कॉलम तक मैक्सिमम क्रिएट किया जाता है, तो जब 63 से ज़्यादा लिखकर इंटर बटन प्रेस करते हैं तो इसमें साफ लिखता है कि the number must be between one and sixty three.
यानी कि एक से लेकर 63 कॉलम को क्रिएट किया जा सकता है। तो इसका मिनिमम आंसर क्या आएगा? तो एक आएगा। तो ये राइट आंसर है कि एक होगा। फिर क्वेश्चन नंबर 44 है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यानी कि एमएस वर्ड में एक टेबल में बॉर्डर को किस मेन्यू से संशोधित यानी कि मॉडिफाई किया जा सकता है। तो आप टेबल पहले बना लीजिए, उसके बाद फिर टेबल टूल्स आएगा और उसके अंदर डिजाइनिंग नाम का ऑप्शन आएगा। तो इसे भी चलिए आपको प्रैक्टिकल दिखाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर से देखिए, एक सपोज कीजिए कि इस प्रकार से एक टेबल बना हुआ। अब इस टेबल में इसका बॉर्डर या फिर इसमें जो भी चीज़ें हैं इसे मॉडिफाई करना है, थोड़ा कलर में या डिजाइन में, जो भी सारा चीज़ करना चाहते हैं। तो पहले तो अगर आप बाहर हैं, टेबल के बाहर हैं, तो आप देखिएगा कि फाइल से लेकर यहाँ पर व्यू तक ही ऑप्शन बनेगा। लेकिन जैसे ही टेबल पे आप क्लिक करते हैं तो एक टेबल टूल नाम का ऑप्शन बनता है और उसमें दो चीज़ें आती हैं। पहला तो आता है डिजाइनिंग और दूसरा आता है लेआउट। तो डिजाइनिंग से क्या होता है, डिजाइनिंग से हम टेबल के अलग अलग तरह का डिजाइन कर सकते हैं और टेबल के चीज़ों को यहाँ पर से देखिए इरेज करने का है तो हम चाहेंगे तो इस प्रकार इरेज कर सकते हैं। अगर हम चाहेंगे किसी भी लाइन को इस प्रकार से इरेज करना उस तरह इरेज कर सकते हैं। चाहेंगे ड्रॉ करने के लिए कोई भी लाइन को हम यहाँ पर से ड्रॉ भी कर सकते हैं, जिस भी प्रकार से चाहेंगे उस तरह से हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। तो मॉडिफाई करने के लिए हमें कहाँ जाना होता है, तो पहले तो आप टेबल बना रखिए। टेबल बनाने के बाद आपको जाना है टेबल टूल पे और टेबल टूल के अंदर टेबल से ही रिलेटेड चीज़ें होती हैं, उसके अंदर डिजाइनिंग ऑप्शन पे क्लिक करके हम उसे मॉडिफाई कर सकते हैं और उसमें चेंजिंग किया जा सकता है, यानी संशोधित किया जा सकता है। फिर क्वेश्चन नंबर 45 है कि यूआरएल, यूआरएल का पूरा नाम आप लोग जानते होंगे, जो लोग नहीं जानते हैं तो हम बता देते हैं कि क्या होता है। यूआरएल का पूरा नाम होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर और इसे खास करके किसी वीडियो को, एड्रेस को कॉपी करने के लिए तत्पर किया जाता है। तो चलिए आपको हम ये दिखाते हैं कि पहले यूआरएल होता क्या है और कैसे किसी वीडियो से हम कॉपी करते हैं तो उसे यूआरएल कहा जाता है। तो जैसा कि देख रहे हैं कि हमने यूट्यूब चैनल हम अपना ऑन कर रखा है और इनमें से किसी भी वीडियो का अगर हम यूआरएल कॉपी करना चाहें, यानी कि वीडियो का एड्रेस कॉपी करना चाहेंगे तो उस वीडियो पे हमें क्लिक करना होगा और जैसे उस वीडियो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से देखिएगा कि इस तरह से वीडियो का इंटरफेस ओपन होगा। जो भी स्क्रीन पे ओपन होगा, हम इसे चाहते हैं कि इसको कॉपी कर लें या फिर इसे हम दूसरे के पास भेजना चाहते हो तो इस पर राइट क्लिक करेंगे वीडियो पे और यहाँ पर से देखिएगा कि लिखता है वीडियो कॉपी वीडियो यूआरएल, तो इस पर हम क्लिक करते हैं तो इस वीडियो का एड्रेस कॉपी हो जाता है। या फिर जब आप शेयर वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो इस प्रकार इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होता है। तो ये जो एड्रेस शो करता है तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वीडियो का यूआरएल कहा जाता है। और वीडियो का यूआरएल का काम यह होता है कि अगर आप इसका एड्रेस को किसी के पास अगर भेजें, फॉर एग्जांपल अगर हम आपके पास व्हाट्सअप कर दें या मेल कर दें या फिर और भी कई तरीके चीज़ें से आपको अगर भेज दें और आप उस यूआरएल पे क्लिक कीजिएगा तो डायरेक्ट ये वीडियो ओपन होगा। तो यहाँ पर से बोला जा रहा है क्वेश्चन में कि यूआरएल यानी कि लिखा हुआ है कि W W Google dot com में अगर हम लोग गूगल की प्रत्येक, अगर हम लोग सिर्फ गूगल की बात करें, इसमें सिर्फ जो गूगल डॉट कॉम है इसकी बात करें तो यह क्या है, तो एक डोमेन नेम है। डोमेन नेम क्या होता है, डोमेन नेम जस्ट लाइक एक कंपनी चल रहा है तो उस कंपनी के जो वेबसाइट का नाम होता है, एक एक तरह से एक तरह से कहिए कि जो वेबसाइट है उसका नाम जो होता है उसे डोमेन नेम कहते हैं। जैसे बिहार, बिहार राज्य, अ, मतलब, अ, सरकार डॉट कॉम या फिर बिहार गवर्नमेंट डॉट कॉम या फिर बेल्ट्रॉन डॉट कॉम। तो जो बेल्ट्रॉन जो है, सिर्फ बेल्ट्रॉन के नाम से जो वेबसाइट बनाया गया है उसी नाम को हम लोग क्या बोलते हैं, डोमेन का नाम कहा जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर 46 है, 46 नंबर क्वेश्चन पावर पॉइंट से रिलेटेड है और ये क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि एम एस पावर पॉइंट 2016 में जब हम एक नई रिक्त यानी कि एक नई ब्लैंक प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो डिफ़ॉल्ट रूप से कितनी स्लाइड बन, अ, बनती है, तो उसमें एक स्लाइड बना हुआ होता है और बाकी स्लाइड जो होता है हमें अपने ज़रूरत के अनुसार से क्रिएट करना होता है। तो जैसे आप यहाँ पर से देखिए, हम पावर पॉइंट ओपन कर लेते हैं, तो जैसे ही पावर पॉइंट ओपन किए तो यहाँ पर से एक स्लाइड तो पहले से ही बना हुआ है और बाकी स्लाइड जो है यहाँ पर से होम पे क्लिक करने के बाद न्यू स्लाइड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर से स्लाइड को क्रिएट कर सकते हैं ज़रूरत के अनुसार से। जो भी स्लाइड आपको रखना उसके अनुसार से आप क्रिएट कीजिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर है 47 है यानी 47 नंबर कि एम एस एक्सेल में इनमें से कौन से कॉलम की चौड़ाई और रो की ऊंचाई को मॉडिफाई करने की तरीका भी है। तो यहाँ पर से देखिए बोला गया है कि कॉलम की चौड़ाई यानी कॉलम विड्थ और रो की हाइट को मॉडिफाई करने का तरीका भी है। तो इसमें भी है की बात किया जा रहा है, ये नहीं है कि हाँ पर्टिकुलर है, बट भी है यानी कि वो भी उससे भी किया जा सकता है, तो उसे हम लोग रैप टेक्स्ट कहते हैं। रैप टेक्स्ट का शॉर्टकट की अल्ट प्लस इंटर होता है और ये अगर बाय ऑप्शन से आपको बताएं तो अगर आप एक्सेल में जाते हैं और एक्सेल में जाने के बाद आपको होम पे क्लिक करना होगा। होम पे क्लिक कीजिएगा तो अलाइनमेंट ग्रुप होगा। अलाइनमेंट ग्रुप के अंदर यहाँ पर से देख सकते हैं आप अपने, अगर आप अभी ऑनलाइन देख रहे होंगे या फिर जो भी चीज़ें से देख रहे होंगे स्क्रीन पे देख रही देखिएगा तो यहाँ पे जब माउस का कर्सर है इसी को हम लोग रैप टेक्स्ट कहते हैं। रैप टेक्स्ट में दो चीज़ होता है, एक तो कॉलम का साइज में चेंजिंग किया जा सकता है, दूसरा रो की हाइट में भी किया जा सकता है। तो जब भी रो का हाइट को मॉडिफाई करना हो या कॉलम का विड्थ को मॉडिफाई करना हो तो उसके लिए रैप टेक्स्ट का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। फिर क्वेश्चन नंबर 48 है कि which of the below is a type of image scanner, तो इसे हम लोग फ्लैट बेड कहते हैं, यानी कि जो स्कैनर इमेज जो स्कैन करता है तो उसके स्टाइल किस तरह का होता है, किस प्रकार से वो दिखाता है, तो एक फ्लैट बेड जो होता है उस प्रकार से स्कैनर की, अ, इमेजेस वहां पर से शो होती है और उसमें हम लोग पेपर रख के या फिर कहिए कि बुक रख के हम उसे स्कैन करते हैं। स्कैनर क्या है, तो स्कैनर आपको ये भी बता देते हैं कि स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है जिसका इस्तेमाल से हम लोग किसी भी पेपर या पेज को हम लोग स्कैन करके सिस्टम के अंदर इन करते हैं, यानी कि उसे हम लोग डालते हैं। और इसे दूसरा एक दूसरा डिवाइस ये भी बोला जाता है। जैसे अगर आपसे क्वेश्चन हम करें कि एक सॉफ्ट कॉपी है उसे हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करना है, तो सॉफ्ट कॉपी के पहले बारे में तो आप जान लीजिए कि सॉफ्ट कॉपी है क्या। तो सॉफ्ट कॉपी उसे कहते हैं जो सिस्टम के अंदर होता है, कंप्यूटर के अंदर होता है। जो आप अपने स्क्रीन पे जो पीडीएफ फाइल देख रहे हैं ये क्या है, सॉफ्ट कॉपी। अगर हम इसे प्रिंट कर दें तो वो क्या हो जाएगा, हार्ड कॉपी हो जाएगा। तो सॉफ्ट कॉपी से हार्ड कॉपी में कन्वर्ट करने के लिए प्रिंटर का इस्तेमाल किया गया। अगर प्रिंटर नहीं होता तो वो कन्वर्ट नहीं होता प्रिंट मतलब हार्ड कॉपी में। उसी प्रकार से अगर आपके पास कोई पेज है और उस पेज को आप चाहते हैं कि सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करें तो वो उसके दो ऑप्शन डिवाइस होते हैं। एक तो यह होता है कि स्कैनर में रखेंगे, उसे स्कैन करेंगे, उसे हम लोग उसे सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट कर दिए। दूसरा यह है कि हम लोग जो भी चीज़ें हैं डिवाइस उसे कैमरा से क्लिक करके भी खींच करके हम लोग उसे आ, मतलब सिस्टम के अंदर इन कर सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर है 49 है। 49 नंबर क्वेश्चन यह है कि मेल मर्ज के लिए इनमें से कौन सा मान्य डॉक्यूमेंट का प्रकार नहीं है। तो मेमोज नाम का उसमें कोई भी डॉक्यूमेंट प्रकार नहीं होता मेल मर्ज के अंदर। इन्वेलप होता है, लेटर होता है, डायरेक्टरी होता है। तो अगर आप एम एस वर्ड में हैं इस प्रकार से एम एस वर्ड ओपन कर देते हैं और एम एस वर्ड में आप यहाँ पर से देखिएगा मेलिंग पे क्लिक कीजिएगा और इसमें स्टार्ट मेल मर्ज पे जाएगा तो लेटर है, ईमेल मैसेज है, इन्वेलप है, लेटर है, डायरेक्टरी है, इस टाइप से चीज़ें हैं। बट उसमें कहीं भी मेमोज नाम का कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो इसके लिए इसका आंसर होगा दो नंबर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर 50 है कि एम एस वर्ड में ऑटो करेक्ट टूल का उद्देश्य क्या होता है। तो ऑटो करेक्ट टूल का उद्देश्य होता है एम एस वर्ड के अंदर कि टाइप करते समय गलत वर्णीय वाले शब्दों को जांच करना और गलत वर्णीय वाले शब्दों को एक रेखांकित करना। यानी कि जब हम कुछ टाइप करते हैं तो ऑटो करेक्ट टूल जो उसका उद्देश्य, उसका काम यह है कि वो अगर वो वर्ड उस डिक्शनरी के अनुसार से कुछ गलत है तो वो क्या करेगा, उसमें तो पहले एक रेड लाइन वो उसके नीचे शो कर देगा और उसे क्या करेगा कि वो जो लाइनिंग है यहाँ पर से दर्शाता है कि हमारा जो वर्ड जो टाइप किया गया है वो उस डिक्शनरी के अनुसार से, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के जो डिक्शनरी है उसके अनुसार से वो गलत टाइप किया गया, तो आप उसमें सुधार लाइए। सुधार लाने के लिए रिव्यू पे क्लिक कर सकते हैं या फिर उस पर राइट क्लिक करके भी किया जा सकता है। इसलिए आप यहाँ पर से क्वेश्चन का आंसर ये चार नंबर बिल्कुल सही होगा। फिर क्वेश्चन नंबर इक्यावन है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन यह है कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 में नोट्स के संबंधित में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो सही नहीं है एक नंबर में, क्योंकि यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि यह केवल स्लाइड शो के दौरान ही दिखाई देता है, जबकि ऐसा नहीं है कि आप पावर पॉइंट अगर आप ओपन करते हो तो ओपन करने के दौरान आप यहाँ पर से देखिएगा कि click to, click to add notes नाम का ऑप्शन है। तो स्लाइड शो कब होता है? जब आप F5 बटन प्रेस कीजिए करते हैं तो अब यहाँ पर से जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये सारे चीज़ों जो स्क्रीन दिखाई दे रहा है, इसी को हम लोग स्लाइड शो कहते हैं। तो यहाँ पर नोट्स नाम के तो कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो ऑप्शन जो क्या होता है कि ऐसा ही होता है, नॉर्मली आपको मिल जाता है। तो इसके लिए स्लाइड शो के दौरान यहाँ पर से दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो ऐसा ही नॉर्मली मिल जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर 52 है कि डी I R और स्लैश ए डी कमांड का प्रयोग किस हेतु किया जाता है? तो इसका इस्तेमाल इस, आ, करेंट पाथ में यानी कि करेंट एड्रेस में केवल डायरेक्टरी को डिस्प्ले कराने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर 53 है। 53 नंबर क्वेश्चन से थोड़ा सा पहले एक बार हम और इसे बता देना चाहते हैं 52 नंबर, क्योंकि इसमें और अच्छे से कंफ्यूजन को हम क्लियर कर देना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर से कोड आप देखिए क्या लिखा हुआ है, डी I R और स्लैश ए डी। तो डी I R का मतलब हो गया डायरेक्टरी जो यहाँ पर से दिखा गया है। उसके बाद ए डी का मतलब हो गया पाथ, यानी कि एड्रेस, उसे जहाँ पर से वो चीज़ों को डिस्प्ले किया जाता है। तो डी I R मतलब डायरेक्टरी एड्रेस को कमांड का प्रयोग किस हेतु किया जाता है, तो करेंट यानी कि जो करेंट एड्रेस में जो डायरेक्टरी है उसे वो डिस्प्ले कराने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर है 53 है कि प्रेजेंटेशन के दौरान स्लाइड के स्लाइड से दूसरी स्लाइड में जाने के का दृश्य प्रभाव घटित होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो स्लाइड ट्रांजिशन के कहा जाता है। तो इसे आपको प्रैक्टिकल देखना चाहिए। और जैसे आप देख सकते हैं कि एक स्लाइड हम यहाँ बनाए हुए हैं और इसमें हम लिख देते हैं, अभी यहाँ पर से लिख दिए ए बी सी डी लिख दिए इस तरह से। उसके बाद एक और स्लाइड यहाँ पर से हम क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पर से, और उसमें भी हम यहाँ पर से कुछ लिख दिए और इसके अंदर जो भी आ, मतलब एक पिक्चर के तौर पर हम यहाँ पर से कुछ भी हम पिक्चर को यहाँ पर से लगा देना चाहते हैं। और जैसे लगाए हैं तो हम चाहते हैं कि जब प्रेजेंटेशन करते हैं तो एक प्रेजेंटेशन से जब दूसरे प्रेजेंटेशन में यानी कि दूसरे स्लाइड में जाते हैं तो जो उसके साथ इफेक्ट होता है उसे कहाँ से सेट किया जाता है, तो यहाँ पे ट्रांजिशन नाम का ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करते हैं और पहला पर तो ये क्लिक कर दिए और उसके बाद दूसरा पर गए तो हम ये क्लिक कर दिए। तो चलिए हम यहाँ पर से अब आपको अप्लाई करके दिखाते हैं कि ये फाइनली काम कैसे करता है। तो इसको काम कराने के लिए हमें जाना होता है, सबसे पहले हम कुछ कुछ डिजाइन सेट कर रहे हैं और उसके बाद फिर जैसे हम एफ फाइव बटन प्रेस किए तो देखिए इस तरह से जो डिजाइनिंग हुआ इसी को ट्रांजिशन कहा जाता है। उसके बाद फिर दूसरा आ गया तो ये भी क्या हो गया, ट्रांजिशन हो गया। तो इसके लिए ही यहाँ पर से क्या लिखा हुआ कि प्रेजेंटेशन के दौरान यानी कि जब आपके स्क्रीन पे प्रेजेंटेशन शो हो रहा है तो प्रेजेंटेशन के दौरान एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड में जाने के लिए जो दृश्य यानी कि जो विजुअली इफेक्ट जो शो करता है उसे क्या कहा जाता है, तो उसे ट्रांजिशन के नाम से जाना जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर 54 है कि एम एस एक्सेल में रो और कॉलम को फॉर्मेट करने के लिए टूल बार से डैश डैश टैब का प्रयोग किया जाता है, तो उसके लिए हम लोग पेज लेआउट का इस्तेमाल करते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 55 है कि which type of chart use sorry is use to show trends over time year month and days. अगर आपको इस तरह से चीज़ों को शो कराना है या फिर आपको कैटेगरी वाइज चीज़ों को शो कराना है तो उसके लिए आपको लाइन चार्ट का इस्तेमाल करना होगा। लाइन चार्ट आप एम एस वर्ड, एक्सेल किसी भी चीज़ों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको इंसर्ट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर से देखिएगा कि कॉलम चार्ट है, लाइन चार्ट है, तो यहाँ पर से लाइन चार्ट के अलग-अलग यहाँ पर से फंक्शन ओपन होते हैं और ज़रूरत के अनुसार से आप उसे क्रिएट कर सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर 56 है कि निम्नलिखित में से कौन सा फंक्शन एम एस एक्सेल में फॉर्मेट का एक हिस्सा नहीं है, तो इसमें रिव्यू नाम की चीज़ें जो है वो फॉर्मेट का हिस्सा नहीं है, क्योंकि रिव्यू से हम अपने डॉक्यूमेंट को अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं, जैसे फुल स्क्रीन देखना और भी कई तरीके से चीज़ों को देख सकते हैं। बट इसमें रैप टेक्स्ट क्या है, आप उसे फॉर्मेटिंग करना है, उसमें फॉर्मेट एंड सेंटर का इस्तेमाल, पेंटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मर्ज एंड सेंटर चीज़ों को आप सेल के किसी भी सेल को या फिर फंक्शन को अच्छे तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं। उसे एक प्रॉपर ढंग से क्रिएट करने के लिए, एक्सेल चार्ट को क्रिएट करने के लिए, एक्सेल वर्कशीट क्रिएट करने के लिए फॉर्मेटिंग फंक्शन का इस्तेमाल किया जाता है और उसमें रिव्यू शामिल, सॉरी व्यू शामिल नहीं होता है। फिर क्वेश्चन नंबर 57 है कि जो प्रोग्राम इनमें से निम्न स्तर यानी कि नॉर्मल स्तर से लेकर उच्च स्तर तक भाषा में, यानी कि लो लेवल लैंग्वेज से लेकर हाई लेवल लैंग्वेज में भाषा में कन्वर्ट होता है, अनुवाद करता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कंपाइलर के नाम से जाना जाता है। यानी कि जो लो लेवल लैंग्वेज है और लो लेवल लैंग्वेज को अगर हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज में जो कन्वर्ट करते हैं तो जो कन्वर्ट करता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कंपाइलर के नाम से जाना जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर 58 है कि which of the following is a type of document in mail merge. तो इसके लिए हम लोग डाटा सोर्स का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर जो क्वेश्चन कर रहा है कि which of the following is a type of document mail merge के लिए आपको आपके पास यहाँ पर से क्या होना चाहिए, मेल मर्ज और डॉक्यूमेंट में जो भी चीज़ें हैं उसे बनाने के लिए, डिजाइन करने के लिए डाटा सोर्स होना चाहिए। और डाटा सोर्स में क्या होता है, तो जितने भी कैंडिडेट है उसका इंफॉर्मेशन उसमें सेव किया हुआ रहता है। फिर क्वेश्चन नंबर 59 है, 59 नंबर क्वेश्चन यह है कि एम एस एक्सेल में ऑटो सम ड्रॉप डाउन सूची यानी कि ड्रॉप डाउन लिस्ट के तहत निम्नलिखित में से कौन सा वैध विकल्प नहीं है, तो यानी कि कौन सा वैलिड ऑप्शन नहीं है, तो इसमें जो क्लिप आर्ट नाम का ऑप्शन देख रहे हैं ये एम एस एक्सेल के अंदर ऑटो सम फंक्शन में नहीं होता। आप अगर एम एस एक्सेल ओपन करते हैं और एम एस एक्सेल के अंदर होम पे क्लिक कीजिएगा, तो जब आप होम पे क्लिक कीजिएगा तो होम रिबन के अंदर सबसे लास्ट में यहाँ पर से देखिएगा कि ऑटो सम का ऑप्शन रहेगा और इसके एरो पे जब क्लिक करते हैं इसके लिस्ट ओपन होता है और इस लिस्ट में sum, average, count number, maximum, minimum और भी कई फंक्शन यहाँ पर से अवेलेबल होते हैं। बट इसमें क्लिप बोर्ड नाम का कोई भी फंक्शन नहीं होता। क्लिप बोर्ड होम के अंदर यहाँ पे होता है जिसके अंदर कट, कॉपी, पेस्ट अवेलेबल होता है। तो इसका आंसर होगा एक नंबर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर है साठ है कि एम एस एक्सेल में इनमें से कौन सा स्टाइल का एक हिस्सा भी है, तो ए, आ, मतलब स्टाइल का एक हिस्सा भी है, तो ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग है, क्योंकि कंडीशनल फॉर्मेटिंग से भी काफ़ी अच्छे अच्छे कलर किए जाते हैं। जैसे यहाँ पर से जो देखें ये क्या हो गया, एक थोड़ा सा स्टाइल बना कि नहीं। इसी प्रकार से और भी कई तरह की चीज़ों को एम एस एक्सेल के अंदर क्रिएट किया जाता है कंडीशनल फॉर्मेटिंग के जरिए। और भी कई फंक्शन जो होता है यहाँ पर से कंडीशनल फॉर्मेटिंग से आप लगा सकते हैं और सेट किया जा सकता है। तो जो भी चीज़ें आपको बताया गया है, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।